हेलो माइक चेक, आवाज़ बरोबर आ रहा है? हेडफोन यूज़ करें। चलो स्टार्ट करते हैं बायबैक ऑफ शेयर्स के ऊपर नेक्स्ट प्रॉब्लम। तो जो प्रॉब्लम करने जा रहा हूँ बायबैक ऑफ शेयर का from CA Inter study material. Sir इस क्वेश्चन में स्पेशल क्या है, इसके अंदर जो डेटा आपको दिया है ना करोड़्स में दिया है, तो हम भी जब सॉल्व करेंगे उसको करोड़्स में लिख देंगे, ठीक है। एक करोड़ में सात जीरो होते हैं, सात, तो हम भी ज़ीरो नहीं मारेंगे, करोड़ लिख देंगे। दूसरा बैलेंस शीट दिया है, बैलेंस शीट दिया है और एक नोट टू द अकाउंट है, और जब पैराग्राफ पढ़ोगे तो पता चलेगा कंपनी इक्विटी शेयर बायबैक कर रही है और प्रेफरेंस शेयर रिडीम कर रही है, मतलब एक साथ दो दो चीज़ें, रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर भी है और बायबैक ऑफ शेयर भी है। ऐसे चैप्टर एग्जाम में क्यों आता है, क्योंकि ना इसमें एक तीर से दो शिकार किया, एक साथ दो चैप्टर पूछ लिया आईसीएआई ने, तो इसीलिए ऐसा क्वेश्चन ज़्यादा होता है चांस आने का, ठीक है। तो रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर भी है और बायबैक ऑफ शेयर भी है। बायबैक एकदम सीधा सीधा है, कितना बायबैक करना है और शेयर दिया हुआ है। आपको क्या करना है, पास जनरल एंट्री और बैलेंस शीट बनाना है नेक्स्ट डे का। पढ़ लेते हैं क्या क्वेश्चन है। अनु लिमिटेड ए नॉन लिस्टेड कंपनी है, furnish you the following balance sheet as on thirty first March दो हज़ार ग्यारह, करोड़्स में है। पहला equity and liability, equity and liability में share holder fund, share holder fund में नंबर वन मालूम है इक्विटी लाइबिलिटी में तीन होता है, शेयर होल्डर फंड, रिजर्व और करंट लाइबिलिटी। तो आ जाओ, ये गलती से अंडरलाइन मार दिया है। तो शेयर कैपिटल में क्या क्या है, twelve percent redeemable preference share of hundred each fully paid up. Preference share redeem करने के लिए फुल्ली पेड होना बहुत ज़रूरी है। अगर तुमने पूरा पैसा दिया तभी हम आपका पूरा पैसा वापस करेंगे। तो twelve percent redeemable preference share of hundred each fully paid up seventy five crore, equity share और ten each fully paid up twenty five crore. Reserve surplus में क्या क्या है, कैपिटल रिजर्व, सिक्योरिटी प्रीमियम और रेवेन्यू रिजर्व। ओके, तो capital reserve fifteen, security premium twenty five, revenue reserve two sixty, ठीक है। करंट लायबिलिटी में ट्रेड पेबल है। एसेट्स में नॉन करंट एसेट में property plant and equipment, note number one देखते हैं क्या लिखा है। Property plant and equipment hundred crore का है, फुल्ली डेप्रिशिएट हो गया, तो उसका जो कैरिंग अमाउंट है, जिसको डब्ल्यू डी वी बोलते थे ट्वेल्थ में, अभी कैरिंग अमाउंट बोलते हैं, वो नील है, इसीलिए वहाँ डैश किया। नॉन करंट इन्वेस्टमेंट कितना, हंड्रेड करोड़ का, नॉन करंट इन्वेस्टमेंट हंड्रेड करोड़ का, उसका बाजार में रेट है चार सौ करोड़, जो मार्केट वैल्यू होता है वो डिस्क्लोजर होता है। करंट असेट्स के अंदर ट्रेड रिसीवेबल है, कैश एंड कैश इक्विवेलेंट, ठीक है। तो बाकी हमने क्वेश्चन तो पढ़ लिया है, अब स्टार्ट करते हैं ना। नीचे पैराग्राफ पढ़ो ना। कंपनी रिडीम मिला, company redeem preference shares, company ने प्रेफरेंस शेयर रिडीम कर दिया। रिडीम मतलब जिससे पैसा लिया था उनका पैसा वापस कर दिया कंपनी ने। तो company redeem preference share on first April, It also bought back, उन्होंने बाय बैक भी किया। It also bought back पचास लाख इक्विटी शेयर और ten each at fifty per share, मतलब पचास लाख शेयर कंपनी ने अपना बाय बैक कर लिया, अपना ही शेयर वापस खरीद लिया। और कितना रुपया दिया एक शेयर के पीछे? पचास रुपया पर शेयर, मतलब फोर्टी रुपीज़ प्रीमियम दिया। दस रुपये तो फेस वैल्यू है, आपको पचास रुपये दे रहा हूँ तो चालीस रुपये ज़्यादा दिया ना, चालीस रुपये is the security premium. The payment of the above were made out of huge bank balance which appear as a part of the current asset. Current assets के अंदर है बोलता है बैंक बैलेंस, ठीक है, तो है ना कि कैश एंड कैश इक्विवेलेंट में है। You are required to journal entry pass करना है, बैलेंस शीट बनाना है। तो सुनो, स्टार्ट करने से पहले पहला एक समरी दिखाता हूँ। देखो प्रेफरेंस शेयर का इक्वेशन, प्रेफरेंस शेयर का एंट्री आएगा और इक्विटी शेयर का आएगा। एकदम ईजी बात है, बैलेंस शीट बनाना है आफ्टर रिडम्पशन के बाद। तो बेटा जो प्रेफरेंस शेयर कैपिटल प्लस इस पे प्रीमियम देंगे equal to preference share holder. अच्छा, जो भी लिख रहे हैं सर वो करोड़्स में लिख रहे हैं, ठीक है, ऊपर लिख दिया करोड़्स। तो देखो प्रेफरेंस शेयर रिडीम कर रहे हैं पूरा, तो प्रेफरेंस शेयर सेवेंटी फाइव करोड़ है तो सेवेंटी फाइव करोड़ रिडीम कर रहे हैं। क्या इसके ऊपर प्रीमियम हम दे रहे हैं? ढूंढ लो। नहीं ना, ऐसे तो कुछ नहीं बोला है, मतलब जितना पैसा था उतना ही कंपनी वापस कर रही, मतलब प्रीमियम नहीं दे रहे इस पर। तो टोटल कितना पे कर रहे हैं हम? सेवेंटी फाइव करोड़ पे कर रहे हैं। अब प्रीमियम नहीं है तो फिर उसका अरेंजमेंट करने का सवाल ही नहीं होता है। हमें सेवेंटी फाइव करोड़ का एडजस्टमेंट करना है। रूल याद है ना प्रेफरेंस शेयर रिडम्पशन का, कि अगर प्रेफरेंस शेयर रिडीम होता है उसके बदले में फिर से कोई ना कोई तो आना चाहिए, या तो दूसरा शेयर इश्यू करो इक्विटी शेयर और प्रेफरेंस शेयर, नहीं तो सी आर आर क्रिएट करो। शेयर इश्यू करने से एक शेयर गया तो दूसरा शेयर वापस आ गया, बैलेंस शीट मेंटेन था। और सी आर आर क्रिएट करने से क्या होता है, सी आर आर रिजर्व में से क्रिएट करते बाद में फुल्ली पेड बोनस देंगे तो वापस शेयर कैपिटल उतना आ जाता है। वो एग्जाम्पल है जेल का कैदी जैसा, जेल में से कैदी बाहर निकल रहे तो जेल भरा भरा रहना चाहिए, तो फिर से और लोगों को भर्ती कर लो, ठीक है। तो सेवेंटी फाइव करोड़ का फ्रेश इशू तो नहीं किए, तो सी आर आर क्रिएट करेंगे, हमें सी आर आर क्रिएट करना है कितना, सेवेंटी फाइव करोड़ का। सी आर आर कहाँ से क्रिएट करेंगे, रेवेन्यू रिजर्व में से। देखो रेवेन्यू रिजर्व में दो सौ साठ करोड़ है, निकाल सकते हैं। तो सेवेंटी फाइव करोड़ हम लोग कहाँ से निकालेंगे बेटा जी, रेवेन्यू रिजर्व में से निकालेंगे। सुन रहे हैं, सी आर आर किधर से क्रिएट करेंगे, रेवेन्यू रिजर्व में से निकालेंगे, कितना, सेवेंटी फाइव करोड़। हम लोग इस क्वेश्चन में न्यू इशू नहीं है, ठीक है। आगे बढ़े, इसका एंट्री करेंगे, बाद में वैसी इक्विटी शेयर का कर लेते हैं, equity share capital plus a premium देंगे equal to equity share buy back. अब मेरे को ये बताओ इक्विटी शेयर हम कितना बाय बैक कर रहे हैं, जरा देखो। It also bought back पचास लाख, कैलसी ले लो सब लोग, पचास लाख लिखा, क्या लिखा, इंटू दस करेंगे तो शेयर कैपिटल आएगा, मतलब एक दो तीन चार पाँच छः सात, मतलब पाँच करोड़।
एक करोड़ में सात जीरो होते हैं बेटा जी, तो पचास लाख इंटू दस करोगे तो आंसर आता है पाँच करोड़, क्योंकि हम करोड़ में लिख रहे हैं, भड़कना नहीं। अब इसका प्रीमियम कैसे निकालेंगे? प्रीमियम वापस देखो, बार बार देखो, पचास लाख, सुन रहे हो, पचास लाख लिखा इंटू चालीस रुपये प्रीमियम दे रहे हैं, मतलब बीस करोड़ रुपया प्रीमियम दे रहे हैं हम लोग। तो टोटल कितना दे रहे हैं इक्विटी शेयर बायबैक में? ट्वेंटी फाइव करोड़। अब हमें ये प्रीमियम कहाँ से देना है वो सोचना है। तो प्रीमियम नॉर्मली पहला कहाँ से निकालने का? सिक्योरिटी प्रीमियम में से। प्रीमियम कहाँ से निकालना है सबसे पहले बेटा? सिक्योरिटी प्रीमियम में से। देख लो सिक्योरिटी प्रीमियम में पैसा है, है ना, पच्चीस करोड़ है, निकाल लो। तो सिक्योरिटी प्रीमियम में से निकालेंगे बीस करोड़। अब रूल ऐसा है इक्विटी शेयर रिडीम करने के लिए या तो फ्रेश इशू करो, फ्रेश इशू केवल प्रेफरेंस शेयर हो सकता है जो इस क्वेश्चन में नहीं है, फ्रेश इशू इस क्वेश्चन में नहीं है, ऊपर वाले में भी नहीं था फ्रेश इशू। तो हमें क्या क्रिएट करना पड़ेगा? सीआरआर क्रिएट करना पड़ेगा। सीआरआर किधर से क्रिएट करेंगे? रेवेन्यू रिजर्व में से। तो रेवेन्यू रिजर्व में से पाँच करोड़ रुपए निकाल के सीआरआर में ट्रांसफर करेंगे। तो एज्यूम करता हूँ समझ में आया, लेक्चर खत्म नहीं हुआ बेटा जी, एक रफ समरी बताया कि प्रेफरेंस शेयर का एंट्री करेंगे, इक्विटी शेयर का भी बायबैक का एंट्री करेंगे और बाद में दोनों होने के बाद हम लोग बैलेंस शीट बनाएंगे। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। ये समरी समझा तो ठीक है। तो पहले अपन प्रेफरेंस शेयर का कर लेते हैं ड्यू एंट्री। हाँ, प्रेफरेंस शेयर का ये देखो, प्रेफरेंस शेयर का परसेंटेज कितना, ट्वेल्व परसेंट। तो मैं नरेशन नहीं लिख रहा हूँ, आप जरूर लिखना एग्जाम में। तो next twelve percent preference share capital account debit, premium तो नहीं दे रहे। टू, ये पैसा कहाँ ट्रांसफर करेंगे? Preference share holder, preference share holder में। होल्डर लोग बहुत सारे होते हैं, बल्ब का होल्डर नहीं। Twelve percent preference share capital account debit, आप फुल फॉर्म लिखना, मैं CA में लिख सकता है। तो twelve percent preference share capital account debit to preference share holder, कितना रिडीम करना है देखो बेटा, सेवेंटी फाइव करोड़। ये काम करो बैलेंस शीट के ऊपर लिख देना करोड़, नहीं तो चार मार्क उधर ही कट कर लेंगे। करोड़ लिखना, क्योंकि मैं जो भी लिख रहा करोड़ में लिख रहा हूँ, तो सेवेंटी फाइव रुपीज़ नहीं है, सेवेंटी फाइव करोड़ है। ठीक है, ये ड्यू एंट्री है, ड्यू एंट्री समझा, being preference share capital transfer to preference share holder, आप नरेशन लिख देना, मैं ओरली बोल दिया हूँ, सुनो फिर से बोलूँ, being preference share capital transfer to preference share holder. अब प्रेफरेंस शेयर का ये एंट्री हो गया, वापिस आओ, पहले प्रेफरेंस शेयर का ख़त्म कर लेते हैं। प्रीमियम नहीं है, सीआरआर क्रिएट किया ना बेटा, सीआरआर किधर से क्रिएट किया? रेवेन्यू रिजर्व में से, तो उसका एंट्री मार लेते हैं। ठीक है, रेवेन्यू रिजर्व में से पैसा निकालेंगे, entry revenue reserve account debit, बाद में इसको कंबाइन भी कर सकते हो, मैं अलग अलग कर रहा हूँ। Revenue reserve account debit to capital redemption reserve, CRR can be use for fully paid bonus. तो कितने का सीआरआर क्रिएट किया? सेवेंटी फाइव करोड़ का। नरेशन क्या लिखेंगे इसका? Being CRR created out of revenue reserve, ठीक है, being a CRR created out of revenue reserve. Next वापस उसी को देखो, समरी को। अब बेटा ड्यू एंट्री हो गया, सीआरआर हो गया, बाद में पेमेंट करना है, तो जब पेमेंट करेंगे हम लोग तो एंट्री क्या आएगा, preference share holder account debit, preference share holder account debit to bank, preference share holder account debit to bank, being amount paid to preference share holder. क्या लिखोगे, being amount paid to preference share holder. Starting का तीन एंट्री सबको समझा। स्टार्टिंग का तीन एंट्री हमने किसका किया, रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर का। हमने बहुत साल पहले जब हम जवान थे उस टाइम प्रेफरेंस शेयर से पैसा लिया था, उनका पैसा हमने वापस कर दिया। ठीक है, समझा? पानी पीने दो। फिर हम लोग नेक्स्ट करते हैं अभी इक्विटी शेयर बायबैक का चार एंट्री। ध्यान देना, आवाज आ रहा है? हाँ। अब हम करते हैं इक्विटी शेयर बायबैक का। इसके लिए आप बार बार समरी देख सकते हो, समरी, ठीक है ना बेटा, समरी देख सकते हो, समरी। तो पहले एक ड्यू एंट्री मारेंगे इक्विटी शेयर का, बाद में प्रीमियम एडजस्टमेंट का, सीआरआर क्रिएट करने का, पेमेंट का, चार एंट्री सिस्टमेटिक मिला, चार एंट्री, यस सर। तो पहले अपन ड्यू एंट्री मार लेते हैं। चलो entry, equity share capital account debit, equity share capital account debit. Premium कहाँ से पे कर रहे हैं, सिक्योरिटी प्रीमियम में से। तो कुछ लोग डायरेक्ट सिक्योरिटी प्रीमियम लिखते हैं तो एक एंट्री कम हो जाएगा। सुन रहे हैं, एक एंट्री कम हो जाएगा। सर ऐसा लिख सकते हैं? हाँ जरूर। तो मैं डायरेक्ट करके दिखा देता हूँ, सिक्योरिटी प्रीमियम में से दिया तो एक एंट्री अपना कम हो जाएगा। सर मास कट नहीं होगा? बिल्कुल नहीं कट होगा। Security premium, equity share capital account debit, premium कहाँ से दे रहे हैं? डायरेक्ट सिक्योरिटी प्रीमियम में से दे रहे हैं, to equity share buy back, equity share buy back, to equity share buy back कितना कितना ये देखो, इक्विटी शेयर कैपिटल पाँच करोड़, प्रीमियम बीस करोड़, टोटल पच्चीस करोड़। यस सर, तो इक्विटी शेयर कैपिटल पाँच करोड़, प्रीमियम बीस करोड़, टोटल देना है पच्चीस crore. Being amount payable to equity share, being amount payable on equity share buyback, narration लिख देना। अब प्रीमियम हमने इधर ही कर लिया तो प्रीमियम का एंट्री बच गया। क्या हमने सीआरआर क्रिएट किया था? यस सर, पाँच करोड़ का सीआरआर क्रिएट किया था। सीआरआर करने से रिजर्व कम होता है तो entry revenue reserve account debit, revenue reserve account debit to CRR capital redemption reserve. कितने का सीआरआर क्रिएट करने का? जितना उसका थोबड़ा वैल्यू, थोबड़ा फेस वैल्यू, तो उसका फेस वैल्यू है पाँच करोड़, उतने का सीआरआर क्रिएट होता है। तो पाँच करोड़ का सीआरआर क्रिएट के नरेशन लिख देना, being CRR created out of revenue reserve. अब पेमेंट का एंट्री करेंगे तो ये डेबिट है ना, इक्विटी शेयर बायबैक क्रेडिट है, उसको पे करेंगे तो इसको डेबिट करेंगे। Entry equity shares Buyback account debit, equity share buyback account debit to bank. कितना पेमेंट करेंगे सर जी? पच्चीस करोड़ रुपए पे करेंगे। जोड़ी जोड़ी सब मिला, तीन तीन एंट्री मिला, यस सर। तो तीन entry redemption of preference share का हो गया, तीन एंट्री देखो वापस बेटा लो, तीन एंट्री हमने रिडम्पशन प्रेफरेंस शेयर का किया, तीन एंट्री हमने इक्विटी शेयर का किया। समझ में आया? अब इसका बेस पे हम लोग क्या बनाएंगे बेटा, अब हम बनाएंगे बेटा बैलेंस शीट। इसका बेस पे हम लोग क्या बनाएंगे, बैलेंस शीट बनाएंगे, ठीक है। यहाँ तक समझ गया ना अच्छे से? देखो वापस देखो, जनरल एंट्री मारने बोले थे, कर दिया। रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर का तीन एंट्री, रिडम्पशन ऑफ नहीं बायबैक ऑफ इक्विटी शेयर बोलते, रिडम्पशन नहीं बोलते, बात एक ही होता है लेकिन बायबैक कर लिया। अब हम आएंगे बेटा बैलेंस शीट बनाना हमें। बैलेंस शीट तो इधर ही साइड में बनाता हूँ बैलेंस शीट, ध्यान देना। तो जब हम बैलेंस शीट बनाएंगे डायरेक्ट बना देते हैं इधर ही, और एक दो नोट बना देना ताकि एक तीर से दो तीन शिकार हो जाए, ऐसा वो लोग ना बोले कि हमने नोट नहीं बनाया था, तो नोट भी हम बना देंगे, ठीक है बेटा। तो नोट भी हम बना देंगे। तो एक रुपीज़ कॉलम रखना, सुन रहे हो, एक रुपीज़ कॉलम रखना, मैं बीच में आता रहेगा, टेंशन नहीं, मैं समझाऊंगा। और एक नोट के लिए एक पतला सा कॉलम, जैसा मैं जितना पतला है वैसी, और रुपीज़ आप जैसा बना देना। चलो, तो ये आपका रुपीज़ कॉलम, ये आपका नोट लिखने के लिए, ठीक है। और बैलेंस शीट कब का बना रहे हैं, देखो balance sheet as on first April 2011 का बना रहे हैं, तो लिखेंगे balance sheet as at first April. क्या लिखेंगे, balance sheet as at first April 2011 का बना रहे हैं, ठीक है। स्टार्ट करते हैं Baahubali part one part two. First क्या होता है, equity and liability. Equity and liability एकदम इजी है, चिंता मत करो, मैं हूं ना। Equity and liabilities, equity liability में तीन होते हैं। फर्स्ट कौन सा होता है, share holder fund. Share holder fund, share holder fund में दो होते हैं, शेयर कैपिटल और रिजर्व। शेयर कैपिटल और रिजर्व, इसी का दो बनाएंगे, बाकी का हम लोग शॉर्टकट भी कर सकते हैं। शेयर कैपिटल आते हैं डिटेल में कि शेयर कैपिटल कितना लिखेंगे, तो शेयर कैपिटल का नोट नंबर वन हम इधर नहीं लिख सकते हैं, समझना है उसका गाल है, यहाँ वर्किंग नहीं करने का। आप किसी गाल पे वर्किंग करते हो क्या? नहीं ना, तो यहाँ नहीं करने, बड़ा सुंदर दिखना चाहिए। तो जो बोलना आपको नोट में करना है तो नोट अपन यहाँ ऊपर बना लेते हैं, यहाँ नहीं जानते नोट नीचे करते हैं। तो हेयर कम द नोट, इससे संबंधित नोट। सो नोट नंबर वन किसका बना रहे हैं, शेयर कैपिटल का बना रहे हैं। अब देखो जरा बेटा, हमने दो शेयर कैपिटल कम किया, एक तो प्रेफरेंस शेयर कम किया, दूसरा इक्विटी शेयर कम किया, है ना।
तो ज़रा देखो बैलेंस शीट में प्रेफरेंस शेयर तो रिडीम हो गया, तो प्रेफरेंस शेयर तो नहीं आएगा ना बेटा। 75 क्रेडिट, ये 75 करोड़ क्रेडिट और 75 करोड़ डेबिट कैंसिल हो गया, रिडीम हो गया ना। इक्विटी शेयर 25 करोड़ क्रेडिट, बेटा भूलना नहीं, ये क्रेडिट होता है ना, ये सब क्या होता है, ये सब क्रेडिट है ना, लायबिलिटी पूरा का पूरा क्रेडिट होता है। ये 25 करोड़ क्रेडिट होता है, ये क्रेडिट होता है। और नीचे आओ, इक्विटी शेयर कैपिटल डेबिट 5 करोड़ से, तो कितना कम हो जाएगा, 5 करोड़ कम हो जाएगा। तो इक्विटी शेयर कैपिटल ही दिखाई देगा उसके अंदर। तो हम कितना लिखेंगे शेयर कैपिटल मालूम है, 20 करोड़ लिखेंगे, करोड़ में लिख रहा हूँ 20 करोड़। अब एक शेयर 10 रुपये का था, एक शेयर लिख के देखो 20 करोड़ लिखो, आठ जीरो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ डिवाइड बाय एक शेयर है बेटा 10 रुपये का, तो मतलब कितना लिखेंगे मालूम है, हम्म, हम लोग लैक्स में लिख रहे हैं, लैक्स में, इसको लैख में लिखते हैं, तो 1 2 3 4 5, 200 लैक्स। कैसे लिखेंगे, 200 लैक्स, 200 लैक्स इक्विटी शेयर्स ऑफ 10 ईच। समझ में आया 20 करोड़ कैसे आया, 200 लाख इक्विटी शेयर और 20 ईच, आंसर 20 करोड़। इसी को हम लोग ऊपर लिखेंगे। तो एक इसके अंदर कौन सा है, केवल 20 करोड़ का केवल इक्विटी शेयर है, समझा। अब रिजर्व हमेशा बनाने का नोट है, रिजर्व का हमेशा बना, क्योंकि उसमें एडलेस करना है, तो note number 2 is regarding reserve. Reserve. अब आते हैं बेटे जो रिजर्व है लाइन से जाते हैं। रिजर्व में कौन सा कौन सा रिजर्व देखो, सबसे पहला रिजर्व कैपिटल रिजर्व। कैपिटल रिजर्व को एरो बना देता हूँ आपको ताकि लिंक दिखाई दे, ठीक है। तो कैपिटल रिजर्व में है 15 करोड़, सिक्योरिटी प्रीमियम में है 25 करोड़ और रेवेन्यू रिजर्व के अंदर 260 करोड़ दिखाई दिया सबको, दिखाई दिया, यस सर दिखाई दिया। तो कैपिटल रिजर्व को तो हमने हाथ भी नहीं लगाया, तो कैपिटल रिजर्व को हम लोग एज इट इज लिखेंगे। कितना लिखेंगे, 15 करोड़। कैपिटल रिजर्व को हम लोग एज इट इज लिखेंगे क्योंकि हमने उसको कुछ भी नहीं किया, 15 करोड़, ठीक है, यहाँ तक समझा। अब आते हैं कैपिटल रिजर्व के बाद अगला रिजर्व देखो कौन सा है, सिक्योरिटी प्रीमियम 25 करोड़ था। देखो किधर एंट्री में इधर 25 सिक्योरिटी प्रीमियम है, फर्स्ट में नहीं, सेकंड में नहीं, थर्ड में नहीं, फोर्थ में है ना, 20 करोड़ यूज़ किया था, तो सिक्योरिटी प्रीमियम 25 करोड़ था, उसमें से यूज़ किया, सिक्योरिटी प्रीमियम 25 करोड़ था, लेस यूटिलाइज फॉर बायबैक बोल देना, यूटिलाइज फॉर बायबैक कितना 20 करोड़ यूज़ किया, तो सिक्योरिटी प्रीमियम में 5 करोड़ रुपया बचा है, बरोबर बेटा। आगे बढ़ते हैं, अगला रिजर्व कौन सा देखो बैलेंस शीट में, रेवेन्यू रिजर्व 260 करोड़ था, point to be noted, point to be noted, revenue reserve के अंदर 260 करोड़ है।
इस रेवेन्यू रिजर्व को हमने कहाँ कहाँ यूज़ किया? देखो रिजर्व होता है क्रेडिट, एंट्री में किधर भी डेबिट रहेगा तो माइनस करना। एक इधर रेवेन्यू रिजर्व 75 करोड़ डेबिट, वो माइनस होगा। और लास्ट में देखो प्रेफरेंस शेयर में भी रेवेन्यू रिजर्व 5, तो 75 प्लस 5 80 करोड़ का रेवेन्यू रिजर्व यूज़ किया था हमने, 80 करोड़ यूज़ किया। तो कहाँ गया वो पैसा? वो पैसा सीआरआर में ट्रांसफ़र हो गया। तो रेवेन्यू रिजर्व का जो पैसा है 80 करोड़ लेस transfer to CRR, capital redemption reserve में ट्रांसफ़र हुआ। कितना कितना? 75 प्लस 5, समझे क्या? 80 करोड़ रुपया यूज़ किया। तो बैलेंस कितना बचा? 260 माइनस 80, आंसर 180 करोड़ बचा रेवेन्यू रिजर्व में, बरोबर ना? 260 माइनस 80, 180 करोड़ बचा। रुको, सीआरआर क्रिएट करने से एक रिजर्व क्रिएट हो गया जिसका नाम है कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व। कितने का? अरे दुनिया गोल, इधर ही से कटो के नीचे लिखने का 80 करोड़, समझा? अरे यहाँ से कटो के वापस इधर ही आएगा, वो भी तो रिजर्व ही है ना, तो सीआरआर भी तो रिजर्व ही है। तो ये स्टेज पे सबको प्लस कर देना, आपके पास पता चलेगा रिजर्व आपके पास कितना है। तो 15 प्लस 5 प्लस 180 प्लस 80, 280 करोड़ का रिजर्व है हमारे पास। समझ में आया? इसी को हम लोग बैलेंस शीट में लिखेंगे। तो बैलेंस शीट में रिजर्व के सामने कितना लिखेंगे बेटा? 280 करोड़। क्लियर? क्लियर? हाँ सर, वीडियो को फिर से सुनना। तो बेटा जी शेयर कैपिटल हो गया, रिजर्व हो गया, नॉन करंट लायबिलिटी इसमें नहीं है, तो सेकंड लिखेंगे करंट लायबिलिटी। नेक्स्ट लिखेंगे नंबर 2 करंट लायबिलिटी। करंट लायबिलिटी में क्या लिखेंगे सर जी? ट्रेड पेबल है ना, ट्रेड पेबल हमने उसका कुछ भी छेड़छाड़ नहीं किया तो उसको एज इट इज वही लिखने का। कितना? 40 करोड़। ये स्टेज पे हम बैलेंस शीट बाद में टोटल कर लेंगे, टैली होना चाहिए। ये 10 से 4 14 हो गया, थ्री, थ्री फोर्टी हो गया, 340 करोड़। अब आते हैं सेकेंड पार्ट, बाहुबली पार्ट 2, इसका नाम है एसेट्स। अब बेटा जो एसेट्स है इसके अंदर भी दो होता है, एक होता है non current assets. Non current asset में प्रॉपर्टी, प्लांट और इक्विपमेंट। बेटा प्रॉपर्टी, प्लांट एंड इक्विपमेंट हमने कुछ भी नहीं किया, इसीलिए एज इट इज यही लिखेंगे, 100 माइनस 100 नील। समझ में आया ना? तो प्रॉपर्टी, प्लांट एंड इक्विपमेंट वही 100 करोड़ का एसेट था, 100 करोड़ इज द डेप्रिसिएशन, तो property, plant and equipment nil show होगा। ये डेप्रिसिएशन था उसका, ये उसका कॉस्ट था, ठीक है। नॉन करंट इन्वेस्टमेंट के साथ हमने कुछ भी नहीं किया, नॉन करंट इन्वेस्टमेंट के साथ हमने कुछ भी नहीं किया। कितना था नॉन करंट इन्वेस्टमेंट? 100 करोड़ का, और उसका मार्केट वैल्यू है 400 करोड़। तो जो मार्केट वैल्यू होता है वो डिस्क्लोजर होता है, सुन रहे हैं, मार्केट वैल्यू डिस्क्लोजर होता है, वो आप अंदर ब्रैकेट में दिखा सकते हो। सर आउटर में कितना लिखूँ? 100 करोड़।
आउटर में कितना, 100 करोड़। ये डिस्क्लोजर यहाँ दिखा देता हूँ, मार्केट वैल्यू उसका 400 करोड़ है, ठीक है। वो डिस्क्लोजर होता है, फाइनल अकाउंट में समझाया था। नेक्स्ट बढ़े नंबर 2, करंट असेट्स। Current assets, अब आ जाओ बेटा, जो करंट असेट्स है उसके अंदर क्या क्या देखो, करंट असेट में ट्रेड रिसीवेबल है और कैश एंड कैश इक्विवेलेंट है। तो सबसे पहले लिखेंगे ट्रेड रिसीवेबल। हमने ट्रेड रिसीवेबल के साथ कुछ भी नहीं किया इस जर्नल एंट्री में, तो उसको एज इट इज लिखेंगे 140 करोड़। ट्रेड रिसीवेबल कितना लिखेंगे बेटा, 140 करोड़। अब आते हैं कैश में कुछ है छेड़छाड़, cash and cash equivalent, cash and cash equivalent. तो कैश एंड कैश इक्विवेलेंट का एडलेस क्या करना है, देखो बेटा, जो कैश एंड कैश इक्विवेलेंट था कितना करोड़ था हमारे पास, 200 करोड़ है। वो 200 करोड़ में किधर एंट्री में बैंक दिख रहा है, फर्स्ट में नहीं दिख रहा है, सेकंड में नहीं दिख रहा है, थर्ड में दिख रहा है ना, 75 करोड़ पेमेंट किया तो उतना से बैंक बैलेंस कम हो जाएगा। नेक्स्ट में नहीं दिख रहा है, नेक्स्ट में नहीं दिख रहा है, लास्ट में दिख रहा है 25 करोड़, तो 75 प्लस 25 100 करोड़ पैसा बिजनेस से बाहर गया, 100 करोड़। तो बेटा जी 200 करोड़ था, उसमें 100 करोड़ वापस कर दिया। समझा 100 करोड़ कैसे वापस किया, 75 करोड़ प्रेफरेंस शेयर का और 25 करोड़ इक्विटी शेयर का। तो हमारे पास बैंक बैलेंस कितना बचा, 100 करोड़ बचा। ये स्टेज पे बैलेंस शीट टैली होना चाहिए। ये 4, ये हाँ 4 हो गया, 340। वाओ, प्रॉब्लम कंप्लीटेड। एज्यूम करता हूँ बेटा समझ में आया। फिर से बोलता हूँ फास्ट रिकॉल। इस क्वेश्चन में प्रेफरेंस शेयर भी रिडीम किया, इक्विटी शेयर भी रिडीम किया। रूल ऐसा है, कभी भी आप प्रेफरेंस शेयर रिडीम करोगे तो आपको प्रोविज़न याद रखना है कंपनी अकाउंट 2013, कंपनी एक्ट 2013 का, कि जब भी प्रेफरेंस शेयर रिडीम करेंगे या तो फ्रेश इशू करो नहीं तो सीआरआर क्रिएट करो जिसका फेस वैल्यू का। फ्रेश इशू नहीं था तो सीआरआर क्रिएट किया। ऐसी इक्विटी शेयर बायबैक करेंगे तो फ्रेश इशू करो नहीं तो सीआरआर क्रिएट करो। फ्रेश इशू इस क्वेश्चन में नहीं है तो सीआरआर क्रिएट किया फेस वैल्यू का, और on that base we have pass that entry. और 3 entry redemption of preference share का, 3 एंट्री इक्विटी शेयर बायबैक का, और उसका बेस पे तमाम सबूतों और गवाहों को देखते हुए हम लोग एक बैलेंस शीट बनाए आफ्टर रिडम्पशन एंड बायबैक, ठीक है। और ये नोट समझ में आया, शेयर कैपिटल 20 करोड़, रेवेन्यू रिजर्व में कौन से कौन सा था, तो कैपिटल रिजर्व 15 करोड़, सिक्योरिटी में 20 करोड़ यूज हो गया, रेवेन्यू रिजर्व में से 80 करोड़ सीआरआर में ट्रांसफर किया, और सीआरआर भी एक रिजर्व होता है, सब प्लस कर दो 280 करोड़। ओके, एज्यूम करता हूँ बेटा समझ में आया। चलो बाय बाय। प्रैक्टिस करना, सुने ना, रिक्वेस्ट करता हूँ प्रैक्टिस करना, तभी चैप्टर अच्छा लगेगा। तो ये हमने क्वेश्चन नंबर 2 किया फ्रॉम CA-Inter स्टडी मैटर, एकदम सिंपल क्वेश्चन था जहाँ पे सीखा रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर और इक्विटी शेयर बायबैक एक साथ।